हेलो नमस्कार साथियों, मैं मनीष यादव एक बार फिर आपके सामने एक नया वीडियो लेकर। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं बाल विकास की ये आपकी आठवीं क्लास होने वाली है। पिछली कक्षा में हम लोगों ने पढ़ा था कि व्यक्तित्व क्या है, व्यक्तित्व के प्रकार कैसे हो सकते हैं और एक जो व्यक्तित्व होता है वो कैसा होता है, है ना। आज उसके आगे हम ये पढ़ेंगे कि व्यक्तित्व परीक्षण के तरीके और समायोजन के उपाय। जैसे मान लीजिए आप लोगों ने देखा कि भाई किसी भी व्यक्ति का व्यक्तित्व ऐसा है, उसकी पर्सनालिटी ऐसी है, तो हम उसको कैसे जांच सकते हैं, उसके परीक्षण के तरीके क्या हो सकते हैं और उसका समायोजन कैसे किया जा सकता है या बच्चों में कैसा व्यक्तित्व है उसका हम समायोजन कैसे करवा सकते हैं। पूरी कंप्लीट जानकारी आज के आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। जो विद्यार्थी पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो लोग प्लेलिस्ट से वीडियो देखें ताकि आपको बेसिक से चीज़ें समझ में आए। दूसरी बात यह है कि जो लोग अगर अभी तक टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर आप वहां से सूचनाएं भी प्राप्त कर सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है कि व्यक्तित्व परीक्षण की विधियां क्या हैं, समायोजन का अर्थ क्या है और समायोजन के उपाय क्या हैं। देखिए, मानव विकास के साथ साथ उसके व्यक्तित्व का निर्धारण करना एक समस्या रही है, है ना। वर्तमान समय में संपूर्ण व्यक्तित्व का मूल्यांकन आवश्यक नहीं माना जाता है, मतलब कि पूरा जो उसका व्यक्तित्व है उसका मूल्यांकन जो करना है वो आवश्यक नहीं माना जाता है, बल्कि किसी प्रयोजन हेतु व्यक्तित्व का मापन आवश्यक होता है। जैसे मान लीजिए कि आप हमारे बारे में मेरा मेरे व्यक्तित्व का आप अगर मूल्यांकन करना चाहते हैं तो आपको ज़रूरी नहीं है कि हम व्यक्तिगत जीवन में क्या करते हैं, है ना, व्यक्तिगत जीवन हमारा कैसा है, हमारी पारिवारिक परिस्थिति कैसी है। अब यहाँ क्या लिखा है, किसी प्रयोजन हेतु हम आपको अगर पढ़ा रहे हैं तो आप हमारा सिर्फ पढ़ाने का मूल्यांकन करिए, क्योंकि भाई आपको सिर्फ पढ़ने से ही तो काम है ना। तो वही यहाँ बताया गया है कि बल्कि किसी प्रयोजन हेतु व्यक्तित्व का मापन आवश्यक होता है। हम आपको पढ़ा रहे हैं, आपका काम केवल पढ़ाने तक होना चाहिए। अतः व्यक्तित्व मापन की विभिन्न विधियां अलग अलग प्रयोजनों में प्रयोग की जाती हैं। जैसे जैसे प्रयोजन होते हैं उसी प्रकार की विधियां निर्धारित की गई हैं। अब जरा देख लीजिए कि व्यक्तित्व परीक्षण या मापन की विधियां जो हैं वो कौन-कौन सी हैं। व्यक्तित्व के मापन को तीन प्रकार की विधियों में बांटा जा सकता है। एक तो हो गया आपका आत्मनिष्ठ विधियाँ, दूसरी हो गई आपकी वस्तुनिष्ठ विधियाँ और तीसरी हो गई आपकी प्रक्षेपण विधियाँ। अब ये तीनों कौन-कौन सी हैं, इनके क्या-क्या मायने हैं, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। पहली है कि आपकी आत्मनिष्ठ या फिर व्यक्तिगत यानी कि सब्जेक्टिव जो है आपका मेथड्स वो क्या है। इन विधियों के माध्यम से हम व्यक्ति संबंधी सूचना उसी व्यक्ति से या फिर उसके मित्रों से अथवा संबंधियों से प्राप्त करते हैं। अब व्यक्तिगत का मतलब क्या है, इंडिविजुअल, हम उसके जो साथी हैं, उसके साथ रहने वाले हैं, ऐसे लोगों से हम सूचनाएं संकलित कर लेते हैं। इन विधियों के आधार पर उसके लक्षण, उसके अनुभव, उद्देश्य, आवश्यकता, रुचियां और उसकी अभिवृत्तियां आदि होती हैं। वही इनके माध्यम से सभी सूचनाएं देता है। इस विधि के अंतर्गत निम्नलिखित प्रविधियां आती हैं। कौन-कौन सी आती हैं, ये इसके सब टाइटल्स के अंतर्गत आ जाएगी। अब जैसे व्यक्तिगत का मतलब क्या हुआ है, आप कहीं किसी के यहाँ कोई लड़की देखने गए या आप कोई लड़का देखने गए, जो बीच वाला व्यक्ति होता है ना, उसने बता दिया कि बिटिया पढ़ी लिखी है, बिटिया को सिलाई कढ़ाई बुनाई सब कुछ आता है, तो हम लोग क्या करते हैं उसकी पर्सनैलिटी को मापने का एक वो देखते हैं नज़रिया कि भाई हाँ हो सकता है ऐसा ऐसा। इसके बाद हम प्राइवेट दिखाई भी कर लेते हैं। तो ये कौन सी विधियाँ के अंतर्गत आ जाएगी, ये आपकी व्यक्तिगत विधियों के अंतर्गत आ जाएगी। अब इसके अंतर्गत जो आपकी जो प्रविधियाँ हैं, पहली बात तो यह है कि विधि और प्रविधि में अंतर ये है, देखिए विधि और प्रविधि दो शब्द आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, है ना। विधि क्या है, जैसे मान लीजिए आप बच्चों को विद्यालय में पढ़ा रहे हैं, ठीक, आपके सामने बच्चे हैं, आपसे कहा गया कि बच्चों को आप ऐसे पढ़ाइए, पहले छोटा आ अनार का सिखाइए, फिर बच्चों को आप इमला लिख के सिखाइए। आप बच्चों के सामने जो बच्चे आपके सम्मुख हैं, आप उसके सम्मुख जो चीज़ कर रहे हैं, यानी कि आप अप्लाई कर दे रहे हैं, वो तो विधि है। प्रविधि क्या है, ये आपकी टेक्निक है। जैसे मान लीजिए अभी आप पढ़ना सीख रहे हैं ना कि भाई बच्चों को हमें ऐसे पढ़ाना है, बच्चे को दो, दो साल में इतने शब्दों का ज्ञान होगा, इस तरीके से हम आपको सिर्फ अभी क्या कर रहे हैं, एक प्रशिक्षण दे रहे हैं। जब आपके पास बच्चे नहीं हैं, आप केवल प्रशिक्षित हो रहे हैं कि उनको हमें कैसे काम पे लगाना है। जैसे मान लीजिए प्रशिक्षण आपका होता है, भाई पुलिस का प्रशिक्षण होता है कि आपको कैसी कोई घटना आए तो इस प्रकार से बिहेव करना है, तो वहाँ उनके सामने कोई घटना नहीं होती है। विधि में क्या है, आप सीधा सम्मुख चीज़ों से मिल रहे हैं, तो विधि और प्रविधि में ये अंतर है। देखो ज़रा, पहली तो आत्मकथा है। इस विधि के द्वारा अध्ययन किए जाने वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व गुणों को कुछ शीर्षक भागों में बांट दिया जाता है, जिसके द्वारा वह अपने अनुभवों, उद्देश्यों, प्रयोजनों और रुचियों और अभिवृत्तियों के विवरण के आधार पर निश्चित मनोवैज्ञानिक निष्कर्ष निकालता है। परंतु इस विधि में कुछ कठिनाइयाँ भी हैं। देखिए ये जो आपकी छोटी छोटी इसमें सब टाइटल्स विधि है ना, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद <clears throat> इसकी चार प्रविधियाँ हैं, इसमें आप ज़रा देखिए। दूसरी आपकी आती है वस्तुनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ जो विधियाँ हैं वो आती हैं, ऑब्जेक्टिव। ये विधियाँ इस तथ्य पर आश्रित हैं कि उसका प्रत्यक्ष व्यवहार अवलोकनकर्ता को कैसा लगता है। जैसे मान लीजिए आप हमारे सम्मुख हैं तो आपका व्यवहार हमको कैसे रिझाता है, वो आता आपका आता है वस्तुनिष्ठ विधियों के अंतर्गत। ये विधियाँ भी बुद्धि, रुचि और अभिरुचि को आधार मानकर क्रियाशील होती हैं। इसके प्रतिपादकों का विचार है कि व्यक्तित्व को समझने के लिए विषयी के जीवन के पर्यावरण में रखकर देखना चाहिए ताकि उसकी आदतें, लक्षण और चारित्रिक विशेषताएं प्रकट हो सकें। वस्तुनिष्ठ विधि के प्रयोग की विधियां निम्नलिखित हैं। अब इसके अंतर्गत भी आ जाती हैं, तीन इसके अंतर्गत आ जाएंगी। पहली तो आपकी होगी नियंत्रित, दूसरी क्रम निर्धारक, क्रम निर्धारण मापनी, और तीसरी आती है आपकी प्रक्षेपण जो विधियां हैं। अब जरा देखो यहाँ से, ये दो तो हो गई आपकी। तीसरी आपकी जो हमने आपको बताई थी अभी, एक तो आपकी पहली कौन सी थी, पहली आपकी देखिए यहाँ से आप आइए, पहली आपकी आत्मनिष्ठ, आपने आत्मनिष्ठ क्या है किसी ने बता दिया, वस्तुनिष्ठ क्या है, आप उसके सम्मुख चीज़ों के व्यवहार कर रहे हैं। तीसरी आपकी जो प्रक्षेपण विधि है, वो प्रक्षेपण विधि क्या कहती है, देखो जरा, ये आती है आपकी प्रोजेक्टिव। इन विधियों के माध्यम से विषयी अपने प्रतिचारों को, आंतरिक लक्षणों को, भाव दशाओं को, अभिवृत्तियों को एवं हवा हवाई जो कल्पनाएं हैं इनको पिरोकर कहानी के रूप में प्रकट करता है। इनके आधार पर व्यक्तित्व का मूल्यांकन आसानी से कर लिया जाता है। प्रक्षेपण का मतलब आप समझ रहे लोग लोग बातें बनाते हैं तो लोग समझ जाते हैं कि हाँ यार ये ऐसा ही फट्टू आदमी है, है ना। अब जरा व्यक्तित्व का समायोजन देखो, एडजस्टमेंट ऑफ पर्सनैलिटी कैसे हो सकता है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, वह अंत समय तक समाज में ही रहना चाहता है। वह उसी समय अधिक प्रसन्न दिखाई देता है जबकि वह स्वयं की रुचि, पसंद और अभिवृत्तियों वाले समूह को प्राप्त कर लेता है। इस व्यवहारिक गतिशीलता का नाम ही क्या कहलाता है? समायोजन कहलाता है। जब व्यक्ति अप्रसन्न दिखाई देता है तो यह उसके व्यवहार को कुसमायोजन कहलाता है। मतलब कि जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर आपको लगता है कि प्रसन्न है तो हम क्या कह सकते हैं, वो समाज के साथ एडजस्ट कर रहा है। प्रसन्न नहीं है तो क्या लगता है हमको, ये एडजस्ट नहीं कर पा रहा है। अब जरा देखो समायोजन का अर्थ क्या है। जब व्यक्ति गतिशीलता का प्रयोग आवश्यकताओं की पूर्ति और आत्मपुष्टि के लिए करता है तो इसे समायोजन की प्रक्रिया कहा जाता है। परिभाषा क्या दी गई है कि समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने और अपने वातावरण के बीच संतुलित संबंध रखने के लिए अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है। इस प्रकार स्पष्ट होता है कि व्यक्ति स्वविक-, स्वविकास के लिए प्रेरकों की सहायता से परिस्थितियों पर विजय प्राप्त करता है। अब समायोजन की प्रविधियाँ क्या हैं? अभी हमने आपको बताया विधि और प्रविधि में अंतर क्या है। देखो जरा, एक तो आपकी प्रत्यक्ष विधि है। जब व्यक्ति चेतनावस्था में रहकर समायोजन को स्थापित करने के लिए प्रयत्न करता है तो प्रत्यक्ष प्रयत्न प्रत्यक्ष विधियों के अंतर्गत माने जाते हैं। मतलब कि वो सामने से चीज़ों को झेल रहा है। इन उपायों को लागू करने में वह अपना विवेक, तर्क शक्ति और बौद्धिक क्षमता आदि का सहारा लेता है। इन विधियों का प्रयोग विशेष रूप से समायोजन की किसी विशेष समस्या के स्थायी समाधान के लिए किया जाता है। इन उपायों के अंतर्गत निम्नलिखित विधियां आती हैं। कौन-कौन सी विधियां आती हैं देखो जरा। एक तो आती है आपका बाधाओं का समाधान। व्यक्ति अपनी आत-, आवश्यकता पूर्ति में आने वाली बाधाओं को समाप्त करने के लिए चेतनात्मक प्रयत्न करते हैं, मतलब कि बहुत एक्टिव रहते हैं। यदि इस प्रकार से बाधा समाप्त हो जाती है तो उसका मानसिक तनाव जो है वो समाप्त हो जाता है। इसे चेतनात्मक प्रयत्नों के अंतर्गत अभ्यास और लगन महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। अगर दूसरा देखो जरा, यह है अन्य मार्ग खोजना। जब कोई व्यक्ति अपने लक्ष्य की पूर्ति में उत्पन्न विभिन्न बाधाओं को किसी कारणवश दूर नहीं कर पाता है तो वह किसी अन्य मार्ग या हल को खोजना पड़ता है। इस प्रकार उसका मानसिक तनाव कम हो जाता है और वह समायोजन स्थापित कर लेता है। ये चीज़ें काहे के लिए हैं? ये समायोजन की प्रविधियां हैं कि अगर आप चीज़ों को सॉल्व कर पाते हैं तो, तो ठीक है, नहीं तो आप कोई दूसरा रास्ता खोजते हैं। तीसरा है कि उद्देश्य में परिवर्तन।
जब व्यक्ति अपने लक्ष्य या उद्देश्य में सफल नहीं हो पाता है तो वह ना ही उत्पन्न बाधाओं पर विजय प्राप्त कर पाता है, तो उद्देश्य को त्याग कर समानांतर उद्देश्य को ग्रहण कर लेता है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है, पहले उसने सोचा कि भाई हमें आईएएस की तैयारी करनी है, जब उसको लगता है यार आईएएस नहीं हो सकता तो फिर अपने उद्देश्य को बदलता है। विश्लेषण और निर्णय क्या है? जब मनुष्य परिस्थितियों से घिर जाता है तो वह मानसिक संतुलन खो बैठता है, उसे लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कोई उपाय खोजना पड़ता है। यह रास्ता परिस्थिति का सही विश्लेषण और उचित निर्णय करने पर ही निर्भर होता है। अगला है आपका कि अप्रत्यक्ष विधियाँ। अप्रत्यक्ष विधियाँ क्या हैं, देखिए ज़रा। मानसिक सामान्यता को बनाए रखने के लिए व्यक्ति को अचेतन क्रियाओं को, अनेक अचेतन जो क्रियाएं हैं उनकी भी सहायता लेनी पड़ती है। अतः अप्रत्यक्ष उपाय वे हैं जिन्हें वे वह अचेतन रूप से अपनाता है। तनावपूर्ण परिस्थिति एवं दुख से बचने के लिए अप्रत्यक्ष उपायों का प्रयोग किया जाता है। इसको मनोवैज्ञानिक सुरक्षाएं, सुरक्षाएं प्रक्रिया कहते हैं, क्योंकि वे व्यक्तिगत वे व्यक्ति के आत्मसम्मान की रक्षा करती हैं तथा उसका बचाव उस समय करती हैं जब निराशा के कारण चिंताग्रस्त होता है। ये आपकी कौन सी कहलाती हैं? अप्रत्यक्ष विधियाँ, जिसमें क्या आता है आपका शोधन आएगा, पृथक्करण आएगा, प्रतिगमन आएगा, तादात्म्य आएगा, है ना, निर्भरता और युक्तिकरण। और इसके साथ साथ आप दमन, प्रक्षेपण, ये प्रक्षेपण दमन ये मैंने आपको अभी बताया है। चौथा आपका आ जाएगा आक्रामक विधियाँ। आक्रामक विधियों के अंतर्गत क्या क्या है? आक्रामक विधि से तात्पर्य व्यक्ति द्वारा उत्पन्न विरोधात्मक व्यवहार से है, जिसमें उसके द्वारा बाधा या रुकावट का आक्रामक व्यवहार के द्वारा सामना किया जाता है। इस विधि से व्यक्ति का मानसिक तनाव शिथिल होकर समाप्त हो जाता है। आक्रामक उपायों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों रूप में किया जाता है। प्रत्यक्ष आक्रामक वह है जिसमें व्यक्ति उसकी व्यक्ति या फिर वस्तु पर आक्रमण करता है। ये आपकी आक्रामक विधियों के अंतर्गत आ जाता है। आप जरा देखिए, व्यक्तित्व मापन की विधियों को समझाइए। मैंने आपको कितनी सारी विधियां बता दी हैं। समायोजन का अर्थ स्पष्ट कीजिए और समायोजन की विधियों पर विकास डालिए। बहुत आसानी के साथ आप कर सकते हैं। तो ये आज का जो टॉपिक है आपका, ये यहीं समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई सुझाव है, अगर आपकी कोई शिकायत है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Thank you so much.